हेलो जाई हिन दोस्तों मैं शुबम आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल शुबम एकलासिस में आज की कलास में हम जीके के टॉप 30 मिक्स कोश्चन डिसकस करने वाले हैं जिसमें आपके हिस्ट्री, पॉलिटी, जियोग्राफी, साइंस सभी सब्जेक से मिक्स कोश्चन रहने वाले हैं, आप किसी भी एक्जाम की त्यारी कर रहे हो, चाहें वह आपके एक्जाम आर्मी जीडी है, कलरक है, ट्रेट्समन है, टेकनिकल है, आज की कलास सभी के लिए समान रूप से महत्वपूर्ण होने वाली है, तो अपना साथ सा टेस्ट भी से गाएगा, इन तीस प्रस्णों में से यदि आपके 25 प्लस कोश्चन ठीक होते हैं, तो समझना कि आपकी त्यारी बहुत ही बहतरीन है, आप बिल्कुल सही ट्रैक पर जा रहे हैं, तो चलिए अपनी कलास शुरू करते हैं, कलास हमारी हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लै और इजिनल पेपर, और इसमें जो ये तीसरा प्रस्ण है, ये मुझसे कल गलत हो गया था, तो इसको पहले करेक्ट कर लेंगे, सरवोच गैर सैनिक वीरता पदक जो है वो अशोक चक्र होगा, इसका ओप्शन डी करेक्ट होगा, मैंने परम वीर चक्र बताया था, जो की ग जल्दी से अंसर दीजेगा, सार्स किसके द्वारा फैलने वाला रोग है, आप्शन आपके सामने है, जिवानों, विशानों, कवक या फिरिप, प्रोटो, जोवा, तो आंसर मैच करेंगे, जिनों ने यहाँ पर आंसर, आप्शन बी दिया है, वाइरस द्वारा उनका बिल श्वेत करांती का संबंद किसे से है, बहुत ही आसान प्रशन और बहुत बार करवाया गया कोशन, और बहुत बार आपके एकजाम में पूछा गया प्रशन, श्वेत करांती का संबंद किसे है, सही ने आइंसर दिया है, आप्शन बी दुग्द उत्पादन बिलकुल करेक आंसर होगा जी कोशन नमबर थर्ड आपके सामने हूँ आज दा लास्ट मुगल रूलर अंतिम मुगल साशक कौन था आप्शन सामने हैं समय चाहिए तो सेशन को रोक सकते हैं आंसर मैच करेंगे कि आप सभी ने आप्शन ए को आंसर दिया है बहादुर शाह जफर इसके बाद आप सेकिंड भी लगा लें बहादुर शाह जफर द्वीतिय आंतिम मुगल साशक था चालो जी कोशन नमबर फोर आपके सामने क्षेत्रफल की द्रिष्टी से विश्व में भारत का कौन सा स्थान है कोशन पहले करवाया गया है रिपीट करवा रहा हूं जल्दी से आंसर सभी का सई आना चाहिए ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा सात्वा स्थान है और एक बर और रिवाइस करूँगा जनसंख्या की द्रिष्टी से भारत का स्थान है दूसरा ये ध्यान रखिएगा चलो कोशन नमबर फाइव प्रसिद जाकिर हुसैन का संबंद किस से है शहनाई वादन बासुरी वादन कत्थक निरित्य या फिर तबला वादन आंसर दीजेगा जल्दी से वेरी वेरी क्विक प्रसिद जाकिर हुसेन का संबंद किससे है तो option D answer match करो क्या option D दे रहे हो सबी तबला वादन से है जी Question number आपके सामने 6 है याँ पे Which channel connects the Red Sea and the Mediterranean Sea कौन सी नहर लाल सागर और भूमद्द सागर को जोड़ती है बहुत ही important और संभावित प्रश्न Answer क्या देंगे option D देंगे स्वेज नहर और बिल्कुल सभी का सही answer आ रहे है जी Question number 7 देखिए आपके सामने निमन में से कौन नाजीवाद के संस्थापक थे संस्थापक की जगा आप क्या कर लो परवर्तक कर लो Supporter Right Answer option इसका C जिनों ने दिया है Hitler उनका Right Answer होगा Option C चले आगे चलिए Question number 8 देखेंगे सभी Where is कुतुब मिनार लोकेटिड कुतुब मिनार कहां पर इस्थित है अजमेर दिल्ली मुंबई हाइद्राबाद कुतुब मिनार का निर्मान गुलाम वन्ष के संस्थापक कुतुबू दीन एबक के द्वारा करवाया गया था और ये कहां पर है तो ये दिल्ली में है आप्षिन बी इस प्रशन का सही उत्तर होगा चलिए Question number 9 आपके सामने Where is the Sahariya tribe found? Sahariya जन्जाती कहां पर पाई जाती है? उत्तर प्रदेश, राजस्थान, केरल और तमिल नाडू जल्दी से आंसर दीजेगा, इस प्रशन का very very important सहरिया जन्जाती पाई जाती है, राजस्थान में option B correct answer होगा और मध्य परदेश में भी इसका कुछ आंशिप पाया जाता है, ये ध्यान रखियेगा चलिए Question number 10 आपके सामने है Which country is the largest producer of silk? Silk का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? भारत, चीन, मयामार या फिर दक्षिन, आफ्रिका सही जवाब होगा, option B, चीन Silk का सबसे अधिक उत्पादक देश कौन है? चीन है भारत का स्थान कौन सा है? दूसरा है चलिएगा Question number 11 पर चलते है Which of the following is not an example of खरीफ क्रॉप? निमन में से क्या खरीफ की फसल का उदाहरण नहीं है? धान, मक्का, जुआर, चना, option सामने है जी जल्दी से आंसर दीजिएगा Option D क्या सभी ने सही आंसर दिया है चना, चना जो है यह है रवी की फजल है चलिए, Question number 12 आपके सामने कावेरी नदी किस शेक्तर में बहती है Very, very important and very, very easy question पता होना चाहिए सभी को कावेरी नदी किस शेक्तर में बहती है तो right answer मैच करेंगे मेरे साथ क्या आप सभी ने Option D को आंसर दिया है दक्षिन बिल्कुल correct answer है कावेरी नदी दक्षिन भारत में बहने वाली प्रमुख नदी है चलिए, Question number 13 है Which is the Confluence of the Ganga-Yamna River Ganga-Yamna नदी का संगम स्थल कोन सा है परियाग राज हरीद्वार कोनार्क अमरनात सही जवाब इस प्रस्न का Option A होगा परियाग राज जिसको इलहाबाद बोला जाता था पहले इसका नाम चेंज होके परियाग राज हो गया है यह गंगा और यamna नदी के संगम पर इस्थित है नदी किनारे बसे नगर वाला टॉपिक आपको करवाया है और उसके अंदर यह कोश्चन भी मैंने करवाया है चलिए कोश्चन नमबर चोदा का अंसर दल बदल कानून कब पारित किया गया बहुत ही इंपोर्टन कोश्चन जी बावनवा सविधान संशोधन 1985 में पारित किया गया ओप्शन C राइट आंसर होगा इसका ओप्शन C जीनोंने आंसर दिया है उनका उत्तर बिलकूल करेक्ट है ओके और कौन सी अनुसूची में है अनुसूची दस्वी में है यह ध्यान रखिएगा चलिए कौशन नमबर आपके सामने 15 वट पार्ट ओफ दा बोडी इस दा पेजमेकर रिलेटिड टू पेजमेकर का संबंध शरीर के किस अंग से है आंसर ओप्शन B जिनोंने दिया है हिरिद्य उनका सही आंसर होगा और देखो एक ओर आता है आपके सामने ECG इलेक्ट्रिक कार्डियोग्राफ इसका भी संबंध हिरिद्य से है ठीक है चलो कौशन नमबर 16 का अंसर देंगे सभी वेन वाज़दा ओल इंडिया मुस्लिम लीग इस्टेबलिस्ट ओल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई ओप्शन B करेक्ट होगा 1906 में औल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी 1905 में ध्यान रखेगा महत्तोपून घटना हुई है जिसको बोलते हैं पंगाल विभाजन लॉड करजन के समय में 1942 आप सभी को पता है भारत छोड़ो अंदोलन लॉड लिन लिथ गो के समय में क्रिप्स मिशन चलो कोशन नमबर 17 है आपके साबने वीच इस दा लार्जेस्ट स्टेट ओफ इंडिया इंट टर्म्स ओफ एरिया शेत्रफल की दृष्टी से भारत का सबसे बड़ा राज्य कोन सा है सही जवाब ऑप्षन डी होगा राजस्थान शेत्रफल की दृष्टी से जनसंख्या की दृष्टी से आपका उत्तर प्रदेश है ये ध्यान रखेंगे चलिए आगे कोशन नमबर 18 बान भट किस समराट के राज दरबारी कवी थे चंदरगुप्त मोर्या समूद्रगुप्त हर्षवर्धन या फिर कनिश्क करेक्ट अंसर होगा इसका ओप्षन सी हर्षवर्धन के राज दरबारी कवी थे चंदरगुप्त मोर्या के समय में कौन आया था मेगस्थ नहीं जाया था ये आप ध्यान रखेंगे वेरी वेरी इंपोर्टन्ट है पूछा जा चुका है जी कनिश्क के दरबार में परमुक चिकिसक थे जिनका नाम था चरक ये भी आपके एक्जाम में पूछा जा चुका है ठीक है चलो आगे कोशन नमर 19 का अंसर जल्दी से देंगे भारत की राष्ट्रिगान के अलावा रविंद्रना टैगोर ने किस देश का राष्ट्रिगान लिखा है सभी का अंसर पहली बार में सही आना चाहिए राष्ट्रिगान का नाम है अमार सुनार अमार सुनार बांगला अब जैसे ही बांगला आया आपका आंसर आ जाना चाहिए बांगलादेश चली आगे कोशन अमबर 20 है आपके सामने हैं खुजराहो मंदिर किस वंस के शाषकों ने बनवाए थे आंसर आपशन बी होगा इसका चंदेल वंस औ जो आंसर दे रहे हैं वो बिल्कूल करेक्ट आंसर दे रहे हैं मैं उमीद करूंगा शेशन आपको पसंदाराग और कोश्चन सभी की सभी एकदम आर्मी लेवल के हैं आपके एक्जाम में डेफिनिटली ऐसे ही कोश्चन पूछे जाएंगे 21 अंग्रेजो द्वारा प्रथम व्यापार केंदर किस स्थान पर स्थापित किया गया अंग्रेजो द्वारा आंसर मैच करेंगे मेरे साथ क्या आप सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है सूरत उनका बिल्कुल सही आंसर है अंग्रेजो द्वारा पहली फैक्टरी सूरत में ही स्थापित की गई थी कोशन नमबर ट्वंटी टू आपके सामने चंद्र ग्रहन किस दिन देखा जा सकता है जल्दी से आंसर दीजिएगा अमा वस्या के दिन पूर्णिमा के दिन दोनों या फिर कोई नहीं चंद्र ग्रहन देखा जा सकता है पूर्णिमा के दिन option B right answer होगा जी 23 number question how many hours before the election campaign in the constituency is closed चुनाव शित्र में चुनाव प्रचार कितने घंटे पहले बंद होता है कितने घंटे पहले बंद हो जाता है चुनाव प्रचार सही जवाब option C होगा 48 घंटे पहले चुनाव प्रचार बंद हो जाता है 24 का answer देंगे जल्दी से When was the national emergency declared for the first time in India भारत में पहली बार राश्ट्रिया पातकाल की घोशना कब हुई तो यह ध्यान रखिएगा भारत में पहली बार राश्ट्रिया पातकाल 1962 में लगा था दूसरा पातकाल 1971 में और तीसरा पातकाल 1975 में यह ध्यान रखेंगे यह तीनों very very important है आपसे दूसरा भी पूछ सकता है आपसे तीसरा भी पूछ सकता है आपसे पहला भी पूछ सकता है ओके चलो बढ़ते हैं next question पे next question है आपके सामने 25 किस सविधान संशोधन के तहत गोवा को एक राज्य का दर्जाद दिया गया किस सविदान संशोधन के तहत तो option डी राइट होगा 56 सविदान संशोधन के तहत गोवा को राज्य का दर्जा दिया गया अब चलो question number 26 आपके सामने है किस अनुचेद के तहत राश्ट्रिय वित आयोग का गठन किया गया राश्ट्रिय वित आयोग का गठन option D correct होगा इसका 280 अनुचेद के तहत ओके चलिए question number 27 है आपके सामने जल्दी सांसर देना है इसका who was the anniversary of India at the time of India's independence भारत की अजादी के समय भारत का वाइसराय कौन था जल्दी सांसर दीजेगा और इसका आपको PDF अगर चाहिए बिल्कुल फ्री में हमारे टेलिग्राम चनल पर शाम को अपलोड होता है आंसर दीजेगा इसका भारत की अजादी के समय भारत का वाइसराय था लॉर्ड माउंट बैटन ओप्शन डी करेक्ट आंसर होगा जी ओके लॉर्ड इवरिन कब था 1931 गांधी इवरिन समझोते के समय में लॉर्ड करजन 1905 बंगाल विवाजन के समय में लॉर्ड मैकाले रे अंग्रेजी सिक्षा में सुधार किया था 28 नमबर कोश्चन किस प्रक्रिया द्वारा उश्मा स्थानांतरन के लिए किसी माध्यम की आवश्यक्ता नहीं होती है ऐसी कौन सी प्रक्रिया है जिसके स्थानांतरन के लिए किसी भी माध्यम की आवश्यक्ता नहीं होती है समवहन, चालन, वीकिरण, रुपांतरण चारो ओप्शन स्क्रीन पे है सही आंसर होगा ओप्शन C, रेडियेशन यानि की वीकिरण जैसे सूर्य का प्रकाष्ट प्रित्वीर पहुसता है वीकरण विधी द्वारा किसी भी माध्यम की आवशक्ता नहीं होती निर्वात में भी वहन कर सकता है ओके चालो कोशन नबर 29 आपके सामने है वट पाट इस दा समाल इंटस्टाइन छोटी आत किस अंग का हिस्सा है किडनी फेफडे नाक पाचन तंत्र सही जवाब रहेगा इस प्रस्ण का ओप्शन D डाइजेस्टिव सिस्टम पाचन तंत्र चलिए कोशन नबर 30 आपके सामने है जल्दी से इस प्रस्ण का अंसर देंगे सभी की सभी और इस प्रस्ण का अंसर देने के बाद आपको सेशन कमेंट बॉक्स में बताना है कैसा लगा मेरा पढ़ाय हुआ आपको कैसा लगता है और आपका आज का स्कोर कितना है ये सभी को कमेंट करना ही करना है सभी का स्कोर कमेंट बोक्स में चाहिए किस बुखार को मियादी बुखार कहते है लो जी आज का लास्ट कोशन आपके सामने किस बुखार को मियादी बुखार कहते हैं तो सही जवाब क्या होगा option B होगा टाइफॉइड टाइफॉइड को मियादी बुखार कहते हैं और देखो last मैं बोलता हूँ अब जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है लाइक करके ही जाइएगा सेशन को अगर पसंद आया है तो यदि आपको लगता है हमारा चैनल आपके लिए हैलफूल है तो सब्सक्राइब करने के बाद अपने किसी दो-चार फ्रेंड को जुरूर शेयर करें जिससे कि वो भी हमारे साथ जुड़ सके और अपनी त्यारी को कंटिन्यू कर सके अपना स्कोर बताइए का कमेंट बॉक्स में आप सभी का स्कोर कितना है मिलते हैं नेक्स टीडियो में कल किसी और अच्छे टॉपिक के साथ तब तक के लिए जय हिंद जय भारत